नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। आज हम बात करने वाले हैं Havells इंडिया के बारे में। इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट्स आ चुके हैं और धमाकेदार प्रॉफिट कंपनी ने रिपोर्ट किया है। बिजनेस हमें बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, तो क्या ये सही समय है इन्वेस्ट करने का या वेट करना चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो हम चेक करने वाले हैं Havells इंडिया के कॉन्सोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट, जहां पर सारे फिगर्स रुपीस इन करोड़ में दिए गए हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं टोटल इनकम के बारे में। तो आप देख पाएंगे टोटल इनकम जो देखने को मिल रही है वो है 2538 करोड़ की, जो कि of course quarter on quarter basis पे तो इनकम ऊपर जाते हुए नजर आने ही वाली थी, क्योंकि ऐसा एक्सपेक्टेड भी था हर एक कंपनी से। क्वार्टर वन में तो लॉकडाउन का पीरियड था, कामकाज बहुत ही ठंडा पड़ गया था, तो उसके मुकाबले क्वार्टर टू के रिजल्ट तो शानदार आने ही वाले थे। लेकिन यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस के नंबर्स भी काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं। 2260 करोड़ का हमें टोटल इनकम देखने को मिला था पिछले साल सितंबर 2019 में, उसके मुकाबले भी यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिल रहा है, जो कि कंपनी के परफॉर्मेंस के लिए काफ़ी अच्छी बात है। अगर बात करें इसके नेट प्रॉफिट के बारे में, तो जो total profit for the period निकल कर आता है वो है 326 करोड़ का, जो कि पिछले क्वार्टर से तो काफ़ी बढ़ चुका है। पहले तो सिर्फ 63.98 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला था, लेकिन अगर बात करें वाई वाई परफॉर्मेंस के बारे में तो भी काफ़ी शानदार प्रॉफिट हमें दिखाई दे रहा है। 179 करोड़ का प्रॉफिट हमें देखने को मिला था सितंबर 2019 में, इसके मुकाबले भी प्रॉफिट हमें ऊपर जाता हुआ नजर आता है। अब यहाँ पर एक और कंट्रीब्यूशन है जो कि हमें पता होना चाहिए, जो अदर इनकम का सेगमेंट है, आप देख पाएंगे वहां पर 79.5 करोड़ का इनकम हमें देखने को मिला है अदर इनकम से सेगमेंट से, जो कि हमें पिछले क्वार्टर के मुकाबले और पिछले साल के मुकाबले ऊपर जाता हुआ नजर आता है। लेकिन उसका रीज़न क्या है वो भी जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर अगर रीज़न को जानने की कोशिश करें तो आप देख पाएंगे other income includes net profit on sale of land and building situated at Greater Noida Uttar Pradesh amounting 42.8 crore. तो ये एक हम कह सकते हैं कि जो इन्वेस्टमेंट किया था उनके पास जो लैंड थी उसे बेचने के कारण हमें अदर इनकम में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ अदर इनकम के कारण ही हमें प्रॉफिट ऊपर जाते हुए नजर आते हैं। इनका जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है वो भी काफ़ी ऊपर जाता हुआ नजर आया है। आप देख पाएंगे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन भी 2459 करोड़ का देखने को मिला है, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के ऊपर जाता हुआ नजर आता है। तो हम कह सकते हैं कि भले ही अदर इनकम ने सपोर्ट किया है, लेकिन रेवेन्यू भी ऊपर जाता नजर आता है, मतलब कि इसका जो मेन मेन कामकाज है, मेन बिजनेस है, उससे भी हमें प्रॉफिट जनरेट होता हुआ नजर आ रहा है। सेगमेंटल रेवेन्यू के बारे में भी एक बार जान लेते हैं, क्योंकि आपको पता है Havells इंडिया सिर्फ एक ही सेक्टर में कामकाज नहीं करती है, एक ही प्रोडक्ट बनाने में कामकाज नहीं करती है। स्विच गियर्स में कामकाज है, केबल्स में कामकाज है, लाइटिंग एंड फिक्चर्स में कामकाज है, साथ ही साथ इलेक्ट्रिकल कंज्यूमर ड्यूरेबल्स में, लॉयड कंज्यूमर में, अदर्स भी कामकाज हमें दिखाई देते हैं। तो सारे फिगर्स यहाँ पर करोड़ में दिए गए हैं। सेगमेंट रेवेन्यू के बारे में बात करें तो स्विच गियर्स में आप देख पाएंगे हमें रेवेन्यू बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अगर बात करें केबल्स के बारे में तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो नंबर हमें नीचे जाता हुआ नजर आता है, लाइटिंग एंड फिक्सचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे प्रॉफिट रेवेन्यू प्रॉफिट के बारे में बाद में बात करेंगे, ये फिलहाल बात हो रही है रेवेन्यू के बारे में, तो रेवेन्यू ऊपर जाता नजर आता है। अगर बात करें इलेक्ट्रिकल कंज्यूमर ड्यूरेबल्स के बारे में तो यहाँ पर भी हमें परफॉर्मेंस सुधरता हुआ नजर आ रहा है। लॉयड कंज्यूमर के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी performance year on year basis पे सुधर रहा है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे नीचे आता हुआ नजर आता है। अदर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी बिजनेस हमें सुधरता हुआ नजर आ रहा है। अगर बात करें इसके सेगमेंटल रिजल्ट्स के बारे में यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में, तो स्विच गियर्स में प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आता है। केबल्स के बारे में बात करें तो भी प्रॉफिट हमें बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अगर बात करें लाइटिंग एंड फिक्चर्स के बारे में तो यहाँ पर भी प्रॉफिट बढ़ चुका है। इलेक्ट्रिकल कंज्यूमर ड्यूरेबल्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आता है। लॉयड कंज्यूमर के बारे में बात करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो लॉस देखने को मिला था पहले, तो वो तो प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाएगा, अच्छी बात है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे प्रॉफिट गिर रहा है। अदर सेगमेंट्स के बारे में बात करें तो पहले तो लॉस ही देखने को मिल रहे थे, वो फिलहाल हमें प्रॉफिट में कन्वर्ट होते हुए नजर आ रहे हैं। तो काफी अच्छे रिजल्ट हमें यहाँ पर ओवरऑल देखने को मिल रहे हैं। तो आप देख सकते हैं Havells इंडिया एक लार्ज कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप 45,000 करोड़ के आसपास का है। लास्ट ट्रेडेड प्राइस है 725 रुपीस, जो कि हमें 0.47% नीचे दिखाई दिया है। अगर बात करें इसके रिटर्न्स के प्रोफाइल के बारे में तो वन वीक में तीन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। वन मंथ के बारे में बात करें तो 6.44% के पॉजिटिव रिटर्न्स हैं। अगर बात करें वन ईयर के रिटर्न्स के बारे में तो नाइन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स दिखाई देते हैं। फाइव ईयर्स लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे शानदार रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं, शानदार रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं, वन नाइन्टी वन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। की मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो पीई रेशियो 61.98 है, जबकि सेक्टर का पी रेशियो 27.3534 दिखाई देता है, तो सेक्टर के मुकाबले प्रीमियम वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है। प्राइस टू बुक रेशियो के बारे में बात करें तो वो है 10.57, जबकि सेक्टर का प्राइस टू बुक 2.78 दिखाई देता है, तो सेक्टर के मुकाबले भी महंगे वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है। डिविडेंड यील्ड के बारे में बात करें तो 0.54% का डिविडेंड यील्ड है, जबकि सेक्टर का डिविडेंड हमें 1.42% दिखाई देता है। यहाँ पर जो वैल्यूएशन हमें दिखाई दे रहा है, ऑफकोर्स हमें पता चलता है प्रीमियम वैल्यूएशन पे स्टॉक हमें ट्रेड करता हुआ नजर आता है, लेकिन जैसे कि आपको पता है बड़ी कंपनी अच्छा कामकाज हमें दिखाई देता है। अगर फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो वो लगातार ऊपर जाता हुआ नजर आएगा। 2017 में रेवेन्यू 6.3 थाउजेंड करोड़ थी, जो कि बढ़कर 2020 में 9.55 थाउजेंड करोड़ हो चुकी है। प्रॉफिट्स के बारे में बात करें तो 2017 में 0.49 थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला था, जो कि बढ़कर 2020 में 0.73 थाउजेंड करोड़ हमें होता हुआ नजर आता है। लेकिन एक और बात है जो कि हमें एज ए इन्वेस्टर पता होनी चाहिए कि 2019 के मुकाबले रेवेन्यू और प्रॉफिट्स दोनों में ही हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन ज़्यादा चिंता वाली बात मुझे ये दिखाई नहीं देती है। ऐसा होता रहता है, एट लास्ट ये कंपनी है कामकाज करते तो कभी थोड़ी ना थोड़ी गिरावट तो हमें देखने को मिल ही जाती है। आज के डिलीवरी परसेंटेज के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे आज जो डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिल रही है 10.12% की डिलीवरी देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी ज़्यादा वीक हमें दिखाई देती है। तो अब चलते हैं चार्ट्स पर, वहां पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं मार्केट में जब क्रैश देखने को मिला था तब 450 के आसपास स्टॉक ने सपोर्ट लिया और उसके बाद थोड़ी सी रिकवरी दिखाई थी और वापस स्टॉक ने उसी लेवल को रिविजिट किया और उसके बाद स्टॉक हमें लगातार अप ट्रेंड में दिखाई देता है। फिलहाल स्टॉक 720 के भी ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। करंट सिचुएशन के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे फिलहाल अपने सारे मूविंग एवरेज के ऊपर स्टॉक ट्रेड कर रहा है और ट्वेंटी डेज का जो मूविंग एवरेज है काफी दिनों से इसके लिए हमें सपोर्ट की तरह दिखाई देता है। इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर कैलकुलेट होकर आता है फोर्टी सेवन पॉइंट थ्री सेवन। हमें यहाँ पर मनी फ्लो इंडेक्स के नंबर में स्टीप गिरावट पिछले कुछ ही समय में देखने को मिल रही है। 47 के बारे में बात करें तो न्यूट्रल कंडीशन दिखाई दे रही है। अगर बात करें इसके आरएसआई के नंबर के बारे में तो आरएसआई का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 61.68, तो आरएसआई का नंबर काफी स्ट्रांग दिखाई दे रहा है। अगर बात करें इसके एमएसीडी के सिचुएशन के बारे में तो एमएसीडी में जो क्रॉसओवर फिलहाल देखने को मिल रहा है, फिलहाल तो बुलिश क्रॉसओवर चलता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन पिछले चार दिनों से जो हिस्टोग्राम बनते हुए नजर आ रहे हैं वो दर्शा रहे हैं कि आगे आने वाले दिनों में एक बियरिश क्रॉसओवर भी बनता हुआ नजर आ सकता है। बॉलिंजर बैंड के बारे में बात करें तो स्टॉक बॉलिंजर बैंड के मीडियन के आसपास ही सपोर्ट ले रहा है और वापस तेजी कंटिन्यू रहती हुई भी नजर आती है। और फिलहाल जो अपर बैंड है वो 739 का लेवल है, मीडियन है 703 का लेवल, लोअर बैंड है 666 के आसपास का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात करें तो पिवट लेवल कैलकुलेट होकर आता है 659 का लेवल। नीचे के सपोर्ट्स के बारे में बात करें तो 626 का लेवल है। रेजिस्टेंस की बात करें तो फिलहाल 744 का जो रेजिस्टेंस हमें दिखाई देता है उसी के आसपास बार बार स्टॉक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और स्टॉक हमें नीचे आता हुआ भी नजर आता है। अब चलते हैं इसके ऑल टाइम चार्ट पर, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, जिससे हमें पता चलेगा कि स्टॉक में कैसी मूवमेंट बनी हुई है। तो आप देख पाएंगे शानदार स्टॉक है, धमाकेदार रिटर्न्स बनाकर दिए, मल्टी बैगर स्टॉक रहा है। जब भी इसमें हमें करेक्शन देखने को मिलता है तो स्टॉक जनरली सपोर्ट लेता है अपने ट्वेंटी मंथ्स के ईएमए के आसपास और वापस हमें तेजी कंटिन्यू रहते हुए भी नजर आती है। लेकिन फिलहाल आप देख पाएंगे काफी ज्यादा गिरावट देखने को मिली थी और मार्च के क्रैश से भी पहले स्टॉक हमें नीचे आता हुआ ही नजर आ रहा था, लेकिन उसके बाद तो ज्यादा ही गिरावट हो गई थी। तो हंड्रेड मंथ्स के ईएमए के आसपास स्टॉक ने सपोर्ट लिया और उसके बाद काफी अच्छी तेजी भी दिखाई थी और फिलहाल अपने ट्वेंटी मंथ्स के ईएमए के भी ऊपर हमें स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आता है और ट्वेंटी मंथ्स का जो ईएमए है वो कैलकुलेट होकर आता है सिक्स ट्वेंटी सिक्स के आसपास का लेवल। अब बात करें पोजीशंस के बारे में तो अगर आपने ऊपर पोजीशन बना कर रखी है, लॉस में चल रहे हैं, तो मेरा मानना है नो डाउट बहुत ही अच्छी कंपनी है, आपको लॉस बुक नहीं करना चाहिए, लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू होल्डिंग करना चाहिए। अगर आपने नीचे पोजीशन बना कर रखी है, प्रॉफिट में चल रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो ऑफकोर्स आप कंटिन्यू होल्डिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो अगर आप यहाँ पर कंटिन्यू होल्डिंग थोड़े समय के लिए और भी करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम मुझे दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि इसके जो क्वार्टरली रिजल्ट भी आते हैं वो भी काफ़ी अच्छे हमें देखने को मिल रहा है, बिजनेस बढ़ता हुआ नजर आता है। लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो अगर आप प्रॉफिट बुकिंग करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि 744 का लेवल फिलहाल के लिए तो हमें एज ए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। अब बात करें फ्रेश बाय के बारे में तो स्टॉक ऑफकोर्स अच्छा है, लॉन्ग टर्म के लिए Portfolio में ऐड भी किया जा सकता है और साथ ही साथ अगर आप अपना Portfolio हमसे रिव्यू करवाना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो यहाँ पर मेरा मानना है स्टॉक का जो वैल्यूएशन है वो हमने देखा कि सस्ता तो दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन ऑफकोर्स वैल्यूएशन ज़्यादा महंगा भी दिखाई देगा, प्रीमियम वैल्यूएशन दिखाई देगा, क्योंकि अपने मार्केट में पुराना नाम है, काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आता है और लार्ज कैप कंपनी है, हम कह सकते हैं कि मार्केट लीडर वाली सिचुएशन यहाँ पर दिखाई देती है। लेकिन अगर बात करें इसके सही वैल्यू के बारे में, जहां पर बाय करने के बारे में सोचना चाहिए, तो मेरा मानना है पर्सनली अगर मैं यहां पर बाय करना चाहूंगा तो 620 का लेवल काफी अच्छा लेवल है जहां पर बाइंग के बारे में सोचा जा सकता है। 620 से करके सिक्स का ये लेवल होगा जहां पर मैं पर्सनली बाय करना पसंद करूंगा। और जैसे कि हमने देखा, हमने पॉलीकैब के रिजल्ट भी देखे थे, उसके भी रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे देखने को मिले थे। तो जब पॉलीकैब के रिजल्ट्स आए थे तब भी हमें आइडिया आ चुका था कि जो केबल्स वाला सेगमेंट है, लाइटिंग फिक्सचर वाला सेगमेंट है, वो हमें ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है। और Havells के भी रिजल्ट्स हमें ऐसे ही आते हुए नजर आ रहे हैं। तो इसीलिए कंपनी अच्छी है और सेक्टर में थोड़ा सा ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। पूरे सेक्टर में तेजी देखने को मिल रही है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ Havells ही ऊपर जा रहा है या सिर्फ पॉलीकैब ही ऊपर जा रहा है, पूरे सेक्टर में हमें थोड़ा सा पिकअप आता हुआ नजर आता है। तो यहाँ पर आप वॉचलिस्ट पर बनाकर रख सकते हैं और जब भी आपको गिरावट देखने को मिले तो उस गिरावट पर बाय करने के बारे में भी सोच सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.